दोस्तों, क्या आप भी योनो ऐप में लॉगिन नहीं हो पा रहे हैं? जैसे ही आप यहाँ पे एम पिन एंटर करते होंगे तो आपके सामने ये error आ जाता होगा। तो आप यहाँ पे कितनी भी कोशिश कर लो फिर भी आपके सामने ये error आ जाता होगा। चाहे आप योनो ऐप को बैकग्राउंड से कट करके दोबारा से ओपन करके देख लो, फिर भी आपको यही प्रॉब्लम आ जाएगी, आप योनो ऐप में लॉगिन नहीं हो पाएंगे। तो अब इस प्रॉब्लम को आप कैसे solve कर सकते हैं जिससे कि आप योनो ऐप में लॉगिन हो सके, तो चलिए आइए देख लेते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले योनो ऐप को अपडेट कर लेना है। हो सकता है कि आपने लंबे समय से योनो ऐप को अपडेट नहीं किया हो और आप पुराने वर्जन को यूज कर रहे हो, तब भी आपको ये प्रॉब्लम आ सकती है। तो बस आपको योनो ऐप को प्ले स्टोर से अपडेट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद चेक कीजिए, अगर problem solve हो जाती है तो ठीक है, वरना और भी तरीके मैं आपको बताने वाला हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पे एयरप्लेन मोड को ऑन ऑफ करके देखना है। अगर इससे भी आपकी प्रॉब्लम solve नहीं हो रही है तो आपको मोबाइल की सेटिंग में आ जाना है। इसके बाद आप यहाँ पे SIM card as mobile network पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको उस सिम पे क्लिक करना है जिस सिम में आप इंटरनेट यूज कर रहे हो। जैसे कि मैं फर्स्ट सिम में इंटरनेट यूज कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पे फर्स्ट सिम पे क्लिक कर देता हूँ। अभी आप यहाँ पे एक्सेस पॉइंट नेम पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको रीसेट पे क्लिक कर देना है, जिससे कि आपका नेटवर्क यहाँ पे रीसेट हो सके। तो ये सब सेटिंग करने के बाद आपको यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, उससे ये प्रॉब्लम ज़्यादातर देखने को मिल जाती है। तो इस सेटिंग को करने के लिए आपको यहाँ पे नीचे की साइड आ जाना है। इसके बाद आप यहाँ पे एडिशनल सेटिंग को ओपन करेंगे। यहाँ पर आपको टाइम एंड डेट पे क्लिक कर देना है। बहुत सारे बंदे ऐसे होते हैं जो यहाँ पे डेट टाइम को मॉडिफाई कर लेते हैं। तो अभी जो टाइम चल रहा है वही टाइम आपको रखना है, तभी आप योनो ऐप में लॉगिन हो पाएंगे। तो बस आपको इस सेटिंग को यहाँ पे ऑटोमेटिकली पे कर देना है। तो अभी जो भी डेट टाइम हो रहा होगा वो आपका यहाँ पे सेट हो जाएगा। तो इतना हो जाने के बाद फाइनली आपको एक बार अपने मोबाइल को यहाँ पे रिबूट कर लेना है, ठीक है। तो मैंने ये सब सेटिंग यहाँ पे कर लिया है। तो चलिए अब मैं यहाँ पे योनो ऐप को ओपन करके देख लेता हूँ। तो अब मैं यहाँ पे अपना एम पिन डालता हूँ, तो देख सकते हैं मुझे वो प्रॉब्लम नहीं आई है, मैं डायरेक्ट योनो ऐप में लॉगिन हो चुका हूँ, ठीक है। तो इस प्रकार से आप योनो ऐप में इस प्रॉब्लम को solve कर सकती हैं। बस जैसे मैंने आपको सेटिंग बताई है उन सब सेटिंग को आप कर लीजिए, तो आपको योनो ऐप में ये प्रॉब्लम नहीं आएगी।